class eight का sst का पेपर है आपका, और ये पेपर आपको दिखा रहा हूँ पिछले साल का मिड टर्म का 23-24 का। तो आपका 1 अक्टूबर को पेपर है 2024 को। तो ये पिछले साल का पेपर दिखा रहा हूँ और आपको पता है कि ढाई घंटे का पेपर हो रहा है आपका, वो 60 नंबर का पेपर होगा ये भी। तो पिछली बार भी मैंने आपके जो जो एग्ज़ाम हुए हैं ना अभी, तो उसके भी पेपर डाले थे पिछले साल के, तो उसमें से भी बहुत कुछ आया था अगर आपने नोटिस करा हो तो। तो ये पेपर है, क्वेश्चंस पढ़ो, आंसर देने की कोशिश करो, और इस वीडियो में आपको लास्ट में आंसर की भी दिखाऊंगा, जैसे कि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो कि मैंने ये सही था या गलत था, ठीक है। अब जैसे कि क्वेश्चन है, ये नंबर ना तीसरा है, ठीक है, गलती से 2 लिखा हुआ है। अब इनने बोला है कि निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की एक विशेषता नहीं है। इनने बोला नहीं है, कौन सी नहीं है? तानाशाही, ठीक है। तो ऐसे आप क्वेश्चन पढ़ो, लास्ट में आपको आंसर की दिखाऊंगा। अब ये जैसे क्वेश्चन है कि इनने बोला कि निम्नलिखित में से कौन सा देश चावल उत्पादन में अग्रणीय है, तो कौन सा है? चीन। तो आप एक बार ना ऐसे क्वेश्चन पढ़ो, पहले आप क्या करो, जैसे नीचे वाला क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है, इसको पढ़ लो, फिर आप कोशिश करो इनमें से कौन सा है, फिर लास्ट में आंसर की चेक कर लेना, ठीक है, ये कौन सा आंसर था इसका, ठीक है ना। इसका वैसे आंसर ये है, निजी भवन, ठीक है। अब ये पैसे पांचवा क्वेश्चन है, इसका भी आंसर मैं आपको बता दूं, इसका आंसर है केंद्र सरकार। इसका बताओ पहले फटाफट से, टीपू सुल्तान के नाम से प्रसिद्ध था, किस नाम से प्रसिद्ध था वो बताओ जल्दी से बताओ, ये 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 या ये, इस नाम से मशहूर था, शेर ए क्या नाम है, मैसूर, ठीक है। ऐसे आप कोशिश करेंगे ना और बहुत आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। और मैं आपको ना एक वीडियो दूंगा कमेंट में, और एक अलग सी वीडियो दूंगा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की, तो उसको भी आप देख लेना। इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में पेपर रहता ही है, आपको पता ही, आप देख सकते हैं। तो पूरा पेपर आपको दिखा ही रहा हूँ, लास्ट में आंसर दिखाऊंगा, ठीक है। और इसमें मैप होगा ना, मैप भी देख लेना आप, क्या पता सेम मैप आ जाए, कुछ क्वेश्चन होते हैं कि सेम भी आ जाते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल हल्के में मत लेना, ठीक है ना। अब एक क्वेश्चन ये वाला बताता हूँ, बताता हूँ। मान लीजिए आज लोकसभा में कुल उपस्थित संसाधनों की संख्या 543 है, तो बताना है कि बहुमत के लिए कुल कितने सदस्यों की आवश्यकता होती है। अब इसका आंसर जिसको पता था ईमानदारी से वो कमेंट में जरूर लिख देना। तो इसका आंसर बताओ क्या है, इसका आंसर है 272, ठीक है। तो ये है, अगर आपको और अच्छे से समझना ना, एक वीडियो में आपको और दे दूंगा कमेंट बॉक्स में, आप बहुत अच्छे से समझाई हुई है वो देख लेना, ठीक है। तो ये इंग्लिश मीडियम में है।
इंग्लिश मीडियम में भी सेम ही है, ठीक है। और ये क्वेश्चन है। अभी खंड खा के अति लघु प्रश्न है, ठीक है। तो इसका भी आंसर आपको क-, दे दूंगा, लास्ट में आंसर की आएगी ना वो दिखा दूंगा। अब देखो ये ना क्वेश्चन घुमा के दे दिया, अभी था ना ऊपर, बहुमत के लिए कितने संस-, अ, सांसदों की आवश्यकता है। अब बताओ जल्दी से कौन सा आंसर है इसका। इसका आंसर है इकहत्तर, सेवेंटी वन, ठीक है। इन्हें बोला सरकार बनाने की किसी एक संभावना को व्यक्त करना है, मतलब बताना है। सरकार बनाने के लिए मतलब कोई भावना व्यक्त करनी है तो किसी दो दलों के बीच गठबंधन, गठबंधन के सरकार, ठीक है, कुछ ऐसे आपको लिखना पड़ेगा शॉर्ट में, ठीक है। ये सेक्शन बी है इंग्लिश मीडियम में। अब ये खंड खा है, प्रश्न है ये, इसका आपको आंसर देखना है। और आपको पता ना अथवा मतलब क्या होता है, अथवा मतलब होता है कि ये क्वेश्चन कर लो या ये क्वेश्चन कर लो, इन दोनों में से एक क्वेश्चन करना है आपको, जो सा आपको अच्छा लिखता है आप अच्छा लिख सकते हैं वो क्वेश्चन करना, ठीक है। ये सेक्शन सी है, सेक्शन डी आ गया, लॉन्ग क्वेश्चन हैं, तो लॉन्ग क्वेश्चन भी बिल्कुल मत करना, ठीक है। जितना हो सके ना रिवीजन करिए जरूर, ठीक है। देखो ये मैप है, ठीक है, तो मैप भी आपके पेपर में आएगा आएगा आपको पता ही है, ठीक है। अब इसके आंसर की आपको दिखाता हूँ। तो ये आंसर की है, तो आप अपने आंसर फटाफट से मैच करते जाइए। मैंने आपको बताया था ना, चीन, तानाशाही, निजी भवन, तो ये आंसर है। क्वेश्चन पढ़ना, उसके बाद क्वेश्चन करना, आंसर देने की। तो आंसर की देख लो फटाफट से।